हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम Install या फिर अपडेट कर सकते हैं Wi-Fi के drivers को अपने Windows 11 PC या फिर laptop में। बहुत ही सिंपल वीडियो होने वाला है। तो चलिए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे स्टार्ट में और यहाँ पे टाइप करेंगे Device Manager और Device Manager के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से Device Manager कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये होगा। तो यहाँ पे हमें एक्सपेंड करना है network adapters, network adapters के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। तो आपको यहाँ पे आपका Wi-Fi ढूंढना है। तो अगर आपको आपका Wi-Fi यहाँ पे नहीं मिलता, उसका मतलब ये Install नहीं है। इस स्थिति में क्या करेंगे, आपका एक्सटर्नल Wi-Fi होगा तो उसे अटैच कर लीजिए, इंटरनल होगा तो कुछ भी बात नहीं। तो यहाँ से राइट क्लिक करेंगे और स्कैन फॉर हार्डवेयर चेंज के लिए जाएंगे। तो आपका जो कोई भी Wi-Fi होगा, Wi-Fi के drivers होंगे, वो ऑटोमेटिकली अपडेट Install हो जाएंगे। अगर आपको नहीं पता कौन सा network adapter आपका Wi-Fi का है तो आप क्या करेंगे, आप बहुत ही सिंपल तरीके से इसे ढूंढ सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, स्टार्ट में जाएंगे और कंट्रोल पैनल टाइप करेंगे और कंट्रोल पैनल के ऊपर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे network and sharing centre के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे चेंज अडेप्टर सेटिंग्स के ऊपर जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए मेरे चेंज अडेप्टर सेटिंग्स आ चुके हैं। तो यहाँ पे हमें Wi-Fi ढूंढना है। तो देखिए Wi-Fi के नीचे ही बॉटम में आपका जो कोई भी Wi-Fi होगा, देखिए मेरा 802 USB wireless LAN card है, तो वो भी यहाँ पे network adapter में भी सेम दिखाई दे रहा है। देखो देखिए ये दोनों सेम है। तो मेरा ये Wi-Fi है जिसके drivers मुझे अपडेट करने हैं। तो क्या करेंगे, उसके ऊपर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक कर देंगे, उसके ऊपर Update drivers के ऊपर जाएंगे और यहाँ से आप सर्च ऑटोमेटिकली फॉर drivers के ऊपर क्लिक कर देंगे और उसके बाद आपके drivers अगर ऑटोमेटिकली अवेलेबल होंगे इंटरनेट से तो वो दिखाई देंगे, उसको आप अपडेट कर दीजिए। तो दोस्तों ये सिंपल तरीका था Install करने का या फिर अपडेट करने का WiFi drivers को अपने Windows 11 PC या फिर laptop में। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को subscribe करना कतई मत भूलिए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।